तो जैंद बच्चों लेकर आज चुकों मैं आप लोगों के लिए क्लास 10th mathematics आरे से कर वाला ICC words आपके पास chapter नमर 15 यहाँ पर आपके पास चेप्टर है उसका नाम है similarity उसके साथ ही में लिखा है आपके पास as a size transformation इसका मतलब यह है कि जो आपके पास similar figures होने वाले हैं हम उनके size को transform करने वाले हैं कहने का मतलब यह है कि सबसे पहले हमें यहाँ पर समझने की जरूत पड़ेगी कि यह जो similarity है वो होता क्या है तो सबसे पहले हम similar figures के बारे में या similar objects के बारे में ठीक है ना उसके बारे मैं यहाँ पर सबसे पहले डिसकस करने वाले तो सबसे वहले देखें सिमिलर क्या होते हैं उसको एक बर बता दे तो यह है दो चीजें जो बिल्कुल एक जैसी हैं उनको हम सिमिलर कहते हैं ठीक है दो चीजें अगर एक जैसी है तम उनको क्या कहते हैं सिमिलर कहते फॉर एक्जम्पल आपके पास ट्रेंगल से बेटर समझ में आने वाले आप लोगों को सिमिलर फिगर के बारे में जैसे आपको एबी से एक यह वला ट्रेंगल देख रहा है ठीक है बिल्कुल सेम ऐसा एक और ट्रेंगल मैंने बनाया है इसको मैंने पी की और की नेमिंग कर यह दौनों ट्रेंगल आपको बिल्कुल एक जैसे देखने को लग रहे हैं वह बिल्कुल एक छोटा है एक बड़ा है और एक जैसे दोनों क्या आपके पास ट्रेंगल है तो मैं इनको सिमिलर कहता हूं बड़ उसके लिए कुछ कंडिसन को हमें फॉलो करना पड़ता है पह पर हमने आपको डिटेल में बैसिकल में अभी आपको करवा दिया है तो वहां पर अगर आप चेक करेंगे तो यही चीज हमने वहां पर आपके सामने किया को रिस्पोंडिंग अंगल मस्ट बेक्वल को मतलब तो जो सेम जगह है माल लिजे मैंने इसको उठा कर इसके ऊपर लिए आपके पास पॉल प्राबलम है तो उसको हम क्या किया देते हैं चिज रवित इना कंडिशन काफी नहीं होती अह इस कंडिशन से aspect आप सकतेना और यह सब्द्ध corresponding sides must be proportional corresponding sides are proportional इसके must के जगा हटा देते हैं क्योंकि जरूरी नहीं कि यह हमेशा ही हो बट हाँ equal जरूर होते हैं equal होते हैं तो वो कह देते हैं कि similar तो corresponding angles equal होते हैं दुसरी चीज corresponding sides are proportional yes, corresponding sides are proportional जाएगा तो अगर इन में से किसी भी कंडिशन को फॉलू करता है आप कह सकते हैं तो 100% वह जो चीज होंगे वह सीमिलर होंगे ही होंगे क्या इतनी सी बात समझ में आ गए इतनी बात आप दौनों को कह सकते हैं कोई टेंसन वाले बात नहीं इन दौनों को फॉलो करता है तो हम फिगर को क्या कहते हैं similar कह देते हैं ठीक है फिलाल मैं similarity के detail में नहीं जा रहा हूँ और यह हमेशा similar होते हैं इस तरह से टेड़ा मेरा साम बना दिए ठीक है तो दो स्क्वाइर हमेशा similar होते हैं दो सरकल हमेशा similar होते हैं एक चोटा होता है बड़ा होता है बिलकुल एक ही तरह के होते हैं ठीक है square का ही ले लेते हैं मान लेते हैं कि एक ही छोटा वला square है ठेक है उसके बाद हमारे पास कैसे। क्या है एक बढ़ा वला square है तो इसके size को मानते हैं कि कितना है wow 2-2-2-2-4 centimeter ले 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 लिते हैं चलिए गामंद कि кстати buy eyelashes饭pers कि नहीं ना एक साइड को equally increase करूं, जैसे कि ये 2 cm था, माल लेता हूँ, मैंने इसको कितना कर दिया, 10 cm, तो ये भी कितना होगा, 10 cm, ये भी कितना होगा, 10 cm, ये भी कितना होगा, 10 cm, क्योंकि इसको एरे 4 साइड equal होंगे है, तो सबको मैंने increment कर दिया, 8 cm से, और you can say, कि मैंने इनके साइड इसको five times increase कर दिया क्या इतनी सी बात समझ माई है यहाँ पर मैंने के sides को क्या कर दिया five times increase कर दिया अच्छा हम सिरफ side को इनको enlarge इसको कहा जाता है enlargement enlargement इसका मतलब यह कि आपने एक figure को है ना देखें दो square हमेशा similar होते हैं तो similar figure को आप उसको transform कर सकते हैं किसी को छोटा भी कर सकते हैं तो वहीं पर किसी को आप बढ़ा भी कर सकते हैं यह जो example अभी हमने आपको बताया वो था आपके बास enlargement का मतलब आपने size को बढ़ा कर दिया secondly आप इसको reduction का भी example दे सकते हैं कि इसको अमने reduce करा दिया तो पहले ऐसा था और आप में क्या करता हूं थोड़ा सा चोटा बना दिया उसके मुकाबले मैंने इसको क्या कर दिया चोटा बना दिया तो आप इसका साइज हो गया वह one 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 ले लिया मैंने कोई टेंशन मेली बात नहीं है चीजों को आपको बस बहुत अच्छे तरह की से समझना है तो आप इन्हें यहां पर देखा दो चीज़ें कि एक किसी स्क्वैर को या फिर आप ऐसै कह सकते हैं कि किसी एक फिगर को उसी के सिमीलर बनाके इसका साइज हॉम बढ़ा भी कर सकते हैं और उस इक उचूटा कर शकते हैं बताए किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम अब बात आती सर यह जो कंसेप्ट हम यूज कहां करते है तो आप लोगों ने देखा होगा कभी भी कुछ भी हम एक नई चीज बनाना चाहते हैं For example, हमने एक नया highway बनाना चाहा अच्छे समझेगा, एक हमने नया highway बहुत modern वाला highway बनाना चाहा एक के उपर, एक एक के उपर, एक roads जाएंगे एक बात बताईए, क्या उसको बनाने के लिए हम directly अपना construction शुरू कर देते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक model तयार करते हैं एक हम model तयार करते हैं, एक छोटा सा model तयार करते हैं उसके comparison में तो बहुत छोटा होता है इतना बड़ा हमने यहां पर एक model तयार कर दिया इस model में हम सारी चीजे, वो सारी चीजे mention करते हैं, दिखाते हैं जो actual में हमें वहां पर, जो actual वाले model में हमें बनाना है तो यहां के वाले model में, actual वाले model मतलब वहां पर जो real में बनाना है और यहाँ पर जो model होंगे तो model में हमें ने क्या करा है एक तरीके से बड़े वाले का एक छोटा वर्जन है और कुछ नहीं है तो वहाँ पर आपने क्या करा है उस बड़े वाले का size क्या करती है छोटा कर दिया तो वहाँ पे कही ना कही हमें सारी चीज़े mention करनी पड़ती है जो real वाले में mention करनी है तो ठीक उसी type से मान लिजी ये बड़ा वाला highway था उसको छोटा करना था इतना छोटा कर दिया खतम बत अब इस वाले model में हम किसी को भी explain कर देंगे अच्छे तरह के सुनको समझ में आ जाएगा या फिर कभी आप एक building बनाना चाहते हैं बड़ा सा मज़ सा घर बनाना चाहते हैं सबसे पहले आप क्या तियार करते हैं उसका एक map तियार करते हैं या फिर आप कह सकते हैं उसका एक model भी तियार कर सकते हो no problem अगर आप बहुत बड़ा एक जहाज बनाना चाहते हैं अर्योपलीन बनाना चाहते हैं तो पहले आप उसका model तैयार करेंगे कि यहां पर यह होगा यह उस तरह के से तो आप क्या जो बड़ी वाली सीज डिरेक्ली नहीं बना रहें पहले क्या करें हम छोटी वाली चीज बना रहे हैं पहले क्या करें हम छोटी वाली चीज बना रहे हैं तो बस उनी सारी चीजों के लिए हमें यहां पर माल लीजे एक बहुत बड़ा फिल्ड बनाना है जिसमें अलग अलग तरह के हम वहां पर क्रॉप्स जो है उगाने वाले खरें गोडल सब्सक्राइब करने दोटने तो अब बढ़ने वाले वाले उसी तरह से हम प्रॉप डालेंके और उसको एक हम बता देते हैं हमारा त्यार है अब अपने बड़िवाले फिल्ड के लगा सकते हैं तो कर क्या रहे हैं यह कितना ज्यादा उस चीज़ पर आपको ध्यान देने जुरूत है वह सबसे पहले हम क्या करते हैं मॉडल तीयार करते हैं यहांपर फिर सबस्दाओ आप दो तरह के वाड़ आपको देखने को कर सकते तो इसी चीज को कहा जाता है मैप ठीक है ना जो मैप होते हैं आपके सामने यहां पर मैप और मैप होगी और दुसरा आपके पास मोडल इनके बीच में डिफरेंस समझेगा मैप मतलब सारे का सारे टूडी फिगर्स और मोडल का मतलब 3D shapes खतम बाद यह कहानी आपके पास यह डिफरेंस में और कुछ डिफरेंस नहीं है मैप का मतलब 2D वाले सारे चीज़े की बात करेंगे मोडल का मतलब 3D वाले बात करेंगे उपर अभी हमने स्क्वाइर की बात करा तो वह एक मैप है वह एक फिगर है ठीक है ना दुसरी ची करेंगे तो एक मोडल का एक्जामपल हो जाएगा समझ में आ गए एक बहुत बड़ा आफशीप बनाने जा रहे है तो उसका एक मोडल बनाएंगे तो जितने भी 3D वाले चीज़ेंगे उनको मोडल कहेंगे और जितने 2D वाले हैंगो उसमें हमारे पास कह रहेंगे आपके आपके मेरों जो वाले है कि हमारे पास यहाँ उसी चाप से एक मैप मतलब हो फोड़ी की और इंडिए कर मॉडल बना और इक मोडल अब यहां पर आपको एक बहुत अच्छे से चीजों को समझना यह है कि हमारे पास एक यह वाला स्क्वार था हमारे पास एक यह वाला बना दिया हमने है यह वाला स्क्वार कुछ रेक्टेंगल टाइप का दिख रहा है चलिए यह वाला स्क्वार था अभी हमने आपको बता ह किया है या फिर छोटा किया है तो उसके लिए अब कैसे निक09 के देखे, इस वाले का length, यह वाला, यह क्या है आपके पास? एक तरीके से कह सकते हैं कि यह बाद में जो आ रहा है, वो क्या आपके पास? और आप कह सकते हैं कि जो आपके पास ये वाला है उब्जेक्ट है उसको प्री इमेज भी बोल सकते हैं प्री इमेज भी बोल सकते हैं कि पहले प्री इमेज थी बाद में हमने उसके एक नई इमेज दे थी पहले एक normal object था उसको हमने एक नया model तयार किया या फिर एक नया image तयार किया है तो यहां से आपको समझ में आनी चाहिए कि हमने आपके सामने दो चीजों के बारे में बात की है ना अच्छा यहां पर एक खास बात समझेगा कि यह जो नया वाला यह वाला जो चीज हमें निकल कर आ रहा है वो कैसे निकलेगा देखेगा मैं आपको समझाता हूं गियादेखे ये टू से टीन कराया तो हंड़ी पर्शेंट इसको मैने 5 से मल्टिप्लाइ किया होगा चेक है तो वो कैसे निकला वो बता देता हूं मैं तो वाला जो चीज है इसको मैं बोल सकता हूँ लेंथ बोल देता हूँ चलिए लेंथ आफ लेंथ आफ इमेज बोल दीजे ये वाला या फिर इमेज के जगह मैं मैप का यूज करूँगा और दूसरा आप मॉडल का यूज कर सकते हैं अच्छे से समझेगा बहुत अच्छे तरह के समझेगा यहाँ पर दौनों चीजों की बात करेंगे एक मैप की और एक मॉडल की मैप होगा टूडी जैसे का अभी के फिलाल के तोर पे आमें वोजे सिर्फ और सिर्फ मैप कहना चाहिए और कुछ नहीं है ना तो सिर्फ मैप है कितना है 10 है वो 10 कैसे आया होगा उस चीज़ पर थोड़ा फोकस करना है वो कैसे आया होगा कितने टाइम्स किया है इसको कितने टाइम्स किया है 5 ताइम्स किसको एक्च्छल लेंथ को 5 ताइम्स और यह क्या है आपके पास actual length yes actual length of model बताइए किस तरह की कोई problem model के जगा यहाँ पर map का use करेंगे हम क्योंकि हमारे पास यहाँ पर 2D figure है या फिर आप model भी बोल सकते हैं वो depend करेगा कि आपके पास क्या है 2D वाला है या फिर 3D वाला है फिलाल 2D वाला है तो model की हम बात नहीं करेंगे बाकी इन दोनों के जगा एक चीज आप लिख हो या तो वो 2D होगा या तो वो 3D होगा इन दोनों में से कोई एक चीज लिखी जाएगे फिलाल किस की बात करेंगे map की बात करेंगे तो यह जो जितने times हम increase करते हैं या फिर जितने times हम decrease करते हैं बस उसी को कहा जाता है कि तो यहाँ पर हम लिखेंगे कुछ इस तरीके से length of map या फिर आप कह सकते हैं model और यह जो जितने times increase हुआ है 5 times, 6 times, 7 times वो ठीक है? उसको हम क्या कहते हैं? के के नाम से जानते हैं और into में क्या रहेगा आपके पास actual length of map और you can say model बता यह किस तरह की कोई problem यहाँ पर? दन है, बिल्किल छोटी सी चीज है कोई टैंसरोली बात नहीं है, ठीक है तो length of map या फिर model हम कैसे निकालते हैं जितना भी time समने increase किया है और साथ में into में क्या रहेता है आपके पास actual length समझ माँ आगे तिनी बात? अच्छा, यहाँ पर यह जो k होता है k होता है, उसको में scale factor के नाम से जानते है scale factor के नाम से जानते है scale factor के नाम से जानते है तो यहाँ से अगर मैं k की value निकालू तो आप लोग अच्छे तरह के से देखेगा कि यह जो multiply में k के साथ वो इधर आ जाएगा तो divide में आ जाएगा तो यह जो क्या आपके पास? length of map or you can say model divided by map yes, divided by map यह वाली चीज आएगी क्या आपके पास? actual length of map or you can say model इसका मतलब यह है कि अगर आप चाहते हैं कि आपको k की value मिल जाए तो आपको कुछ करने क जुरूत नहीं है आप सिर्फ और सिर्फ क्या किजिए कितना उसका map जो नया वाला आपने बनाया है image है उसका कितना length और उसको divide कर दिया actual वाले से समझ में आगे नहीं इतनी बाद तो आपको यहां से हमें से याद होना चाहिए कि k की value हम कैसे निकालते हैं और k को हम कहते क्या है scale factor के नाम से यह जाना चाहता है ठीक है? अच्छा तो यहां से k इस equal to यहां पर क्या आने वाला है अच्छे तरीके से देखेगा यह जो length है ठीक है ना actual length इसके जगा पर आपके बस breadth आ सकता है और इसके जगा पर height भी आ सकता है तो बात एक ही रहेगा जब आप one dimension की बात करेंगा one dimension मतलब या तो length या तो breadth या तो height तो इन तीनों में से आप किसी एक चीज़ की बात कर सकते है यहां पर length के जगा length रख दिये दोनों जगा या फिर दोनों breadth के जगा breadth रख दिये height के जगा height रख दिये कोई दिक्कत नहीं है तीनों आप पर smaxes करेंगा formula वही रहेगा कुछ भी फार्क नहीं पड़ेगा क्या यहां तक आप लोगों को समझ में आ गई बात अब यहां पर k की बात करेंगे properties of k properties of k k को क्या कहते है scale factor scale factor के value पर 100% आपके सामने dependence हो जाएगी कि जो object है उसको हम बड़ा करना चाह रहे है अच्छे तरीके से समझेगा अभी कोई वहारे पास square था उसको हमने बड़ा किया था यह 2 था और यह वहला 10 कर दिया था तो क्या होगा 100% बड़ा हुआ तो k की value कितनी निकली थी k की value 10 by 2 करा था तो 5 निकली थी अगर k की value greater than 1 होती है अच्छे से समझ लिजे k की value greater than 1 होती है देख लिए अभी यहां पर 5 आया तो 100% वह enlargement हुआ है size को बड़ा किया गया है छोटी सी चीज है उसको हमने बड़ा करके देखा है दूसरी चीज अगर k की value less than 1 आई for example जैसे यह 2 था बाद में हमने एक नया model बना है जिसका side को हमने कितना बता दिया 1 तो बाद में क्या हो गया 1 हो गया तो model का कितना है या फिर अब map को कितना 1 है और original कितना था actual कितना था 1 by 2 मतलब less than 1 आएगा वह 100% है ना less than 1 आएगा तो यह वाली जो value रहेगी वह 100% reduction की रहेगी कि जो model या फिर जो map है उसको छोटा किया गया होगा 100% दूसरी चीज़ अगर k is equal to 1 आजाए मतलब दौनों की length क्या equal equal यहाँ 2 और यहाँ पर 2 होगा तब ही तो divide कर के 1 आएगा तो इस case में जब k की value 1 होगा तो same size रहने वाला है उसमें हमने किसी भी तरह का कोई भी transformation नहीं किया हुआ है अगर transformation किया भी है तो size same रखा हुआ हुआ है कुछ और मतलब चेंज पर क्या ही चेंज आएगा कोई change नहीं आने वाला map के बारे में बता देता हूँ map के बारे में अगर आप length निकालना चाहते है length of map यहाँ पर map map की बात करूँगा ठीक है तो वो कैसे निकलेगा length of map बनाया है वो वो आप k times क्या करेंगे actual length of map actual length of map यह जो length है उसके जगा आप क्या कर सकते है breadth भी कर सकते हैं और क्योंकि मैं map की बात कर रहा हूँ मतलब जो 2D figure है उसकी बात कर रहा हूँ तो आपके सामने यहाँ पर दो ही चीज़ आएंगे या तो length या तो breadth या तो length या तो breadth बस यह दो चीज़ आने वाली ठीक है secondly अगर आप चाहते है कि area में क्या यह दो बार आ जाता है और into में आ जाता है आपके पास actual actual length of map actual length of map बताए किसी भी तरह की कोई problem भाई डाने बिलकुल छोड़ी सी चीज़ है अच्छा यह तो length या तो breadth या तो breadth आए गई इस वाले में symbol और area के case में यह चीज़ आ गई आईए दुसरा हम समझते है model के बारे में model के बारे मतला वो 3D के बारे में समझने वाले है अब हम तो पहली चीज़ वही रहेगी length of yes length of किसका model वो आप कैसे निकालेंगे फिर से वही चीज़ रहेगी k times actual length of model k times actual length of model ठीक है अच्छा दुसरा है यहाँ पर length के जगह आपके सामने breadth भी हो सकते हैं कोई tension वाली बात नहीं ठीक है length के जगह आपके पास height भी हो सकते हैं कोई tension वाली बात नहीं क्योंकि हम model की बात कर रहे हैं तो length, breadth, height, 3 इसमें include हो सकते हैं length होगा तो दोना side length, breadth होगा दोना तरफ breadth और height होगा तो दोना तरफ height दूसरी चीज़, area की बात कर सकते हैं no doubt surface area उगरा की बात कर सकते हैं तो जब हम area, area of model की बात करने वाले हैं, तो फिर से वही same चीज़ यही वाले, k का square और into में actual area of model की बात करेंगे, बताए किस तरह की कोई problem भई यहां तक, नहीं न, छोटी सी चीज़ है यार, इसमें क्या problem आने वाली आपको, है न, चलिए, एक हम तिसरी चीज़ की बात कर लेते हैं, इसमें और, क्योंकि जितने भी model होते हैं, 3D वाले object होते हैं, उसका खुद का कुछ न कुछ volume भी होता है, उसका खुद का कुछ न कुछ volume भी होता है, तो आओ यार, volume के बारे में बात करते हैं, तो यहां से आजाएगा आपके सामने volume of model, और आपको समझ माँ आगया, क्योंकि यहां पे सिरफ length, या फिर breadth, या फिर height की बात करते हैं, इसलिए k आया, दूसरा length और breadth दोनों की बात करेंगा, दोनों में change आएगा, जिसके होजासे k square होगए area, यहां पे length, breadth और height, तीनों के change के बारे में बात करेंगे, that's why it will be k की power 3, और इंटू में actual volume of actual volume of किसका, yes, model, बताएगे किसी भी तरह की यहां तक कोई problem, और कहीं न कहीं अगर आप चीजों को देखें, तो आपके सामने यहां पे k के जगा बस इतना ही लिखा जाए, सारी चीज़ें मतलब इतना ही concept है, इस chapter का ज़्यादा कुछ नहीं है, कि भाजी साब हमें परिसान होना है, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इस chapter में है, यह वो दुनियादारी, कुछ नहीं, चादा का इंसा नहीं लेना, बड़ी छोटी सी चीज़ें, अच्छा, यहां पे आपके सामने जो चीज़ें देखने को मिलेंगे, वो और बता दिता हूँ, जो के देखने को मिलेगा ना, वो हमें साब वन रेशियो प के फ़र्म में देखने को मिलेगा, वन रेशियो प के फ़र्म में, तो वन अपउन में प, इस तरह से भी लिखा हूँ, हम उसको करेंगे, गबराना नहीं है, इसका मतलब यह है कि ऐसे लिखा हूँ रहाएगा, वन रेशियो ट्वन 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 तो यह वाला एक तरीके से क्या हो जाएगा- उसको कितना बनाना है? बनाना है? मतलब एक तरीके से ये वाले जनरलिय आप किसमें यूज करेंगा? रिडक्षन के लिए जैसे बड़े-बड़े मॉडल होते हैं अब let's say Eiffel Tower की बात कर लेते हैं अगर Eiffel Tower इतना बड़ा है Eiffel Tower हमारे पास इतना बड़ा है तो क्या हमने Eiffel Tower डायरेक्टली बना दिया नहीं, सबसे पहले एक छोटा सा मॉडल तयार किया गया होगा तो अगर उसकी जो length है इतना सारा लंबा उपर जो गया है आपके पास उसको हम कम से कम reduction करने वाल है कुछ नहीं तो बहुत कम तो और भी अगर मैं इसको कितने से डिवाड़ कर दो 100 से डिवाड़ कर दिया तो कितने का model बनेगा 8.5 meter का तो 8.5 meter का पहले model बनाएगो एक example ले रहा हो उसके बाद इसका construction करके 8.5 meter का बनाएगो एक example ले रहा हो इसकी length को यह confirm नहीं कि इतना ही है सर्च कर लेज़ेगा एक example लिए मैंने ठेक है न तो यह कहानी आपके पास तो इसी तरह से जितने भी बड़े बड़े objects होते हैं उसका हम एक छोटा सा model मतला कोई बड़ा साथ चीज बनाना चाहते है 3D model बड़ा साथ चीज एक्च्वल में उसका स्टैबलिस करना चाहते है तो पहले हम उसका model तयार करते हैं तो जो model होता है हाइट लेंथ बड़ा हंडेट परचेंट क्या होता है समझमारी न बड़ उसके जो लेंथ और बड़ा हाइट होते हैं उसका क्या गया जाता है अब आईए जब तक मैं आप लोगों कुछ questions नहीं करवाँगा न तब तक आपको feeling नहीं आएगा चीज़ें और भी जादा अच्छे से करने के लिए आपको questions की practice करने पड़ेगी तो मैंने चार questions को include की है solid example से तो उसके बाद हम आपके सामने exercise को लिए आएंगे तो डरने की कोई जरूत नहीं है आईए सबसे पहले हम question number one की और नजर मार लेते हैं पढ़ लिजे एक फटा फटा फट question को पढ़ लिया तो आपके सामने यहाँ पर कहा गया है कि हमारे पास एक triangle है जिनकी sides given है तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ एक triangle बना लेता हूँ यह रहा मेरे पास एक triangle ठीक है इसका side given है ABC ABC तो यहाँ पर देख लिजे AB कितना आपके पास 12 cm है BC कितना है 8 cm है और next किया है आपके पास AC कितना है 14 cm है चलिए बाद में कहा जाता है is enlarged मतलब इसको बढ़ा करा गया है अब बढ़ा करा गया होगा तो 100% यह बढ़ा हो जाएगा कुछ इस तरीके से चलो हमने इसको क्य कर दिया बढ़ा कर दिया यहां पर लिग दिया अच्छा आगे का जाता है 2 A-B-C-S मतलब ही जो ट्रेंगल है उसको आमने फिर A-B-C-S की निमिंग कर दी ऐसा कहा गया चोटे वाले ट्रेंगल को उमने बढ़ा कर दिया तो इसका जो स्मॉलेस्ट होगा इसका भी वही वाले स्मॉलेस्ट मना जाएगा क्योंकि हमें सीमिलर बनाना पड़ता है ज्यान रखेगा तो इसका स्मॉलेस्ट क्या होगा 12 सेंटीमिटर इन्होंने करा हुए देखें जो पहले ऑबजेक्ट था यह वहला टूडी मैप था इस मैप को हमने बढ़ा किया है और कुछ इस तरह बढ़ा किया है कि इसका जो सबसे छोटा वहला साइड था आठ संटीमिटर जो था वो अब हमने कितना कर दिया बढ़ा कर दिया चोटे वाले साइड को बनता है के से बोलते हैं तो किया होता है आपके पास मैप का लेंथ है कि लेंद्ट ऑफ मैप और डिवाड़ दो है प्यांस तो मैप का लैंद कितना देख लिजिए ट्वैल और पता चल जाए संट मेटर सेंटीमेटर लिखोंगा जब भी कटी जाएगा तो थी आपॉन में नहीं है क्या इतनी बात समझ में आ गई ठीक है चलिए तो मेरे पास के की वैल्यू कितनी आ गए ठीक है तो इसकी लेंद कितनी निकलेगी यहां से निकाल देंगे आपको पता यह यह वाला क्या आपकी पास तो में में आपकी बात करेंगे मोडल की बात नहीं करेंगे डैट विल्बी के टाइम से इंटो में एक्ट यह वाला इटीन सेंटी मिटर बन जाएगा similarly k के जगा 3 by 2 रखेंगे और into में यह वाला 14 का उधर कर देंगे यहां पर 14 कर देंगे यह कर जाएगा 21 cm तो यह वाला 21 cm का होगे question complete question complete होगे बड़ा छोटा सा question होता है सिर्फ और सिरफ आपको concept समझना है आईए अगले question की और बढ़ जाते हैं लंबा चोड़ा question होता है आंसर बड़ा छोटा होता है इसमें का जा होना map फिरसे मैप वाला question है draw a scale of 1 to the 50,000 देख रहे हो कितना बड़े को छोटा किया गया है वन रेशियो 50,000 बोल दिया सिद्धा तो इसमें का है rectangular plot of land ABCD has the following dimension मतला अब एक map हमने तयार किया है यस अब एक map हमने तयार किया है उसका जो length और breadth इसनों ने बोल रखा है न वो 6 cm और 8 cm का बनाया बट actual में कितना बड़ा था वो देख रहे हैं 50,000 टाइमस बड़ा था वो उसको हमने reduction कर दिया है और एक rectangle बना दिया है हमने इसको तो आओ यार फटा फट क्या करते हैं rectangle को यहाँ पर बना जेते हैं इसको और थोड़ा से इधर कर लेते हैं अरे अरे तु कहां से आ गया भाई ऐसे आज़े इसको इधर रख देते हैं और इस वाले को थोड़ा से इधर कर देते हैं लेंद ब्रेट तो यहाँ पर हम लिख लेंगे ठीक है चलिए तो इन्होंने बोला है एबी ना एबी 6 है तो यहाँ पर अच्छा आप ध्यान से समझेगा 100% जो बड़ा होगा वो लेंथ होगा तो यहाँ पर B और C बोल देता हूँ और इसको मैं 8 cm कर देता हूँ फिर ही A यहाँ पर रखना पड़ेगा ताकि मैं इसको 6 cm बोल सको हूँ क्योंकि रेक्टेंगल है तो अपोजिट साइड से इक्वल होते हैं तो A, B, C, D आप नेमिंग कर दीजिए और चारों एंगल आपके सामने 90 डिग्री के होते ही होते है यह आपके पास मैप है ध्यान रखेगा बड़ा सा लेंड है प्लोट है उसका हमने एक मैप तयार किया है यहाँ पर रिडेक्शन हुआ है और साथ में इसका जो के है के है वो वन रिशियो 50,000 है मतलब वो वन रिशियो पी वाली जो कहानी थी ना उससे रिपरजिन करते है और यहाँ पर आपसे राइटेंगल बोल दिया फैंड दे एक्चुल लेंथ अप डाइगेनल एसी ऑफ यहाँ ने बोले ने डाइगेनल एसी एसी यहाँ पर लिखा हुए यह तकी तो डाइगेनल एसी का जो मैप वाला है ना मैप वाला वो तो हमें पता हो पहले तो यहाँ से हम इसको ऐसे करके कैल्कुलेट कर लेंगा यह आठ है यह च्छे है 90 डिग्री है तो पाइथागरोस लगा देंगे तो आठ का स्क्वार चैका स्क्वार कितना हुए 64 प्लस 3600 अंडर रूट 100 कितना हो गया 10 तो यह आगे आपके पास 10 सेंटिमेटर पाया था अगरा साथ है नहीं क्लास में हिकरा दिया था अब बैकुभी वाले काम निकरने कि यह नहीं आता ध्यान रखना है तो यह 10 सेंटिमेटर आ गया एक अरे यह तो बीडी है आपके पास पता चला मैप का बट हमें क्या बताना है एक्चुल वाला और वह भी किसम है किलोमेटर में तो आप पहले निकाल लेते हैं तो हमें पता है length of map length of diagonal यहां पर diagonal लिख देंगे AC of map map का जो diagonal है k times int में यस k times कितना होगे आपके पास एक्चुल वाला actual diagonal of plot खतम बाद तो हमें actual diagonal of plot ही तो निकालना है और करना क्या है तो इनके values पूट कर देते हैं हमें पता है diagonal of the map map वाला कितना है 10 cm ठीक है is equal to k करेश्य वन अपन में 50,000 एक दो तीन चार और इंटो में क्या है आपके बस actual length तो ये actual length ऐसे कर लिया मैं या फिर actual length of diagonal actual length of diagonal ये ध्यान रखेगा साथ साथ में लिखते जाएगा ये इधर आ जाएगा इंटो में कितना आ जाएगा फाइफ एक दो तीन चार पांच इतना आ गया पांच आ गया सेंटीमेटर तो ये आ गया मेरे पास पांच एक दो तीन चार पांच पांच लाग सेंटीमेटर इस एकट्याल टू एकच pirates से करते हैं तो ये मेटर में आएगा फिससे अगर आप थाउजंड से करते हैं तो आपके पास ये किलो मेटर में देखने को मिल जाएगा तो यहां से मैं centimeter हटा देता हूँ अब और इतना रखके इसको kilometer लिख देता हूँ तो actual length हो जागे पांच-जीरो पांच-जीरो काड़ देजे तो 5 kilometer आपके पास actual length of the diagonal जो हो निकल कर आ जाएगा सेम इसी तरह से length की बात करें तो diagonal है क्या एक तरह किसी length ही तो है breadth बोलता है इसका breadth कर लेता है height बोलता है height कर दे बिल्कुल अच्छा height तो यहां पर ही नहीं पहले तो पता कर लेंगे कि original वाली का या फिर map वाली का कितना है actual का पूछा है तो map का पता हो जाए बस यह चोटी सी चीज है तो आवर पता करते हैं जरा क्या है इसमें तो इसका length और breadth दीख रहा length और breadth तो area कितना होगा इसका length into my breadth तो length कितना 8 है ब्रेथ कितना अच्छा है तो 48 cm square हो जाएगा तो यह जो 48 cm square आया है वो तो area है और वह भी किसका है map का है और आपको हमने बता दिया है हमने आपको बता दिया है कि area of map जो होता है that is k square times actual area actual area हमें actual area ही निकालना है आप कह सकते है k square इधर आजाएगा डिवाइट है ना तो आप ऐसे कर सकते है area of map हमें पता है 48 cm square में हमें पता है cm square में हम निकाल रहे हैं बाद में किलोमेटर में convert कर सकते है no doubt is equal to k के जगा रखे पांक चारी जीरो था सोरे और इसक्वाइर है कि square और इंटो में क्या आजाएगा आपके पस actual area है ना अरा एक्च्वाल एरिया चलो भी यहां से अपने आपको एक्च्वाल एरिया निकालना है कैलकुलेशन कर दीजे बस यह आजाएगा 48 cm square is equal to one upon मैं यह एक दो तीन चार म कर देंगे से और यह आजाएगा आपके पस actual area अब एक्च्वाल एरिया ही निकालने का यह दोनों इस दिवाइड में तो यह आजाएगा मेरे पास 48 cm cm तो भी अटा देता हूं इंटो में एक इंटो में लिख लो एक दो तीन चार फिर multiply में 5 एक दो तीन चार और यह चलो यार km2 में निकाल देते हैं इसको तो सबसे पहले सारी चीज़ों कैसे लिखो 25 हो जाएगा और एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ जिरो रहेगा सेंटीमेटर को चेंज करो मीटर में तो 1 बाइ 100 और km तो एक दो तीन चार तीन तो यतना km में अब जाकर यह km में और कितना जाएगा दो दो चार एक आठ थे ना दो चार पांच छे साथ आठ हो गया और इसका मतलब है वान अपोन में पांच जिरो तो इसको कर करेंगे दस जिरो जाए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह आगे आपके पास km2 में इधार है actual area चलिए आठ आठ जिरो से आठ जिरो को कैंचल कर दीजिए बाकी जो दो जिरो बचेंगा ना पचीस चो के सो खाट दीजिए चार से इसको बारा बार में काट दीजिए तो 12 km2 बच गया इसका area और समझ रहे हैं 12 km2 area कितना बड़ा लेंड था उसको हमने एक ऐसे map में convert कर दिया था जिस सेम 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 अब आपको वह सर्म वाला सेम सेम नहीं ऐसे एमी वाला देख लीजेगा अच्छा अब यहां पर बिल्कुल सेम सेम सीजिए देखने को मिलेंगा कहीं कुछ ऐसा नहीं है कि बाई साब बड़ी चीज पूछ लेगा आपसे फिर से आपके सामने यहां पे एक model है क कैसे बनाओ मैं हम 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 चलो एक जादू वाली छड़ी लेते हैं को सिस करते हैं सीप बनाने का कि क्या पता देदे सिफ बना कर आजआ आजा आजआ आजा थोड़ा से रह गया एक सीफ जो है ना थोड़ा से रह गया वरना हां जाता हमारे सामने यार शिघि और भी कुछ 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 करना पड़ेगा यहां पर खिड़की बना देता है किया पता आजाएगा अब तो आजा यार कि नहीं दिया से ब्रीज ब्रीज बना कर दे दिया कोई नहीं मान लेते हैं कि हमारे पास है चलो जादू पिछरी चेंच ओके तो यहां से हमें मॉडल है वन रेशियो थी तो के की वाइल यू आपको पता चली गई वन अपॉन में 300 चिक है चलिए अब आपके पास इदा लेंथ ऑफ दा मॉडल ऑफ दा सेपिस टू सेंटिमेटर तो मॉडल का जो लेंथ है वो टू सेंटिमेटर क्या रहो टू मीट को इसे आसान क्या मिलेंगे फिर से फेरी चीज यहां पर लिख देंगे लेंथ अफ मॉडल इसके जगा दो मीटर रख देंगे is equal to k के जगह पर one upon में 300 रख देंगे और यह actual length रहेगा तो actual length कर दिजे यह इधर आजाएगा तो 600 meter actual length आजाएगा लिख लिजेगा पूरा actual length खतम बाद, first part complete, second part में बोला है area है तो area के लिए सब कुस तो अच्छा, इसमें किसका area दिया है उसका भी ध्यान रखना है तो बार बार जरूर लिखना है इसको अच्छे तरीके से कि area of model, area of model और यहां पे model कौन है, is equal to area of shape और into में k square होता है, आपका मालू है na, area के case में k square आपता है तो इसमें दिया क्या उसका area of the deck of the ship is इतना, मतला actual वाला दे रखा है, 18,100,000,00 m2 calculate the area of the deck of the model, तो model के deck का area निकालना है, है ना, तो यहां पे यहीवाली चीज निकालना है, तो k square, k square मतला 1 upon 300 का square और मल्टिप्लाइ में एरिया आप दा सिप एक्चुल वहला पता है एक लाख एजार मेटर स्कुयर एक लाख असी हजार मेटर स्कुयर अब इसको काटा पिटी कर देंगे यहां पर हम यह तो बच्च वाली चीज है हमारे लिए वान अपन में थ्री हंडड मल्टिप्लाइ फ कि यह मेरे को गलत क्यों लग रहा है जस्ट लेट मी चेक और अच्छा पूरा सिप नहीं है वैसे यहां पर यह जो था ना सिरफ डेक था मॉडल का ना डेक सिरफ डेक डेक का एरिया दे रखा था पूरा पूरा सिप नहीं मैं अभी सुच आर इतना कम कैसा रखता है सिरफ देक्ट है इसका ठीक है जा चले को डेंट आख ना इसका बात नहीं तीसरे में वाल्यूम की बात का रहा है बोल्कुल समसी कर देंगे वाईम अब दा मॉडल अपकी बड़ीन अब फिर से वाईम अब दो मॉडल देरा जा यहां पर एरिया ता महां पर वाईम हो जाएगा तो यहाँ पर लिख देंगे, volume of model is equal to k का cube और साथ में क्या रहाएगा, actual volume. हमसे अब क्या पुछा है, यहाँ पर actual volume पूछा होगा, तो actual volume कितना है, है ना, find the volume of the shape. अच्छा, कितना देंगा, 6.5 देंगा, तो इसके जगाँ पर 6.5 कर देंगे, यहाँ पर 1 upon 300 multiply में, 1 upon 300 करेंगे कि को k का cube है, और इन्टो में क्या रहाएगा, actual volume. और actual volume यहाँ में निकालना है, तो यह अब उपर चले जाएगे, तो यहाँ जाएगा, 6.5 multiply 300, multiply 300, multiply 300, और इस उकल टो में आजाएगा, actual volume, is उकल टो में, actual volume. चलो भई, point अटाएगे, निच्चे 10 आजाएगा, 0 से 0 काट दीजे, इन्टो को multiply कर दीजे, answer जो आएगा, वो meter cube में आएगा, ध्यान रखना है, answer किसमें आएगा, meter cube में, क्या इतनी सी बात समझ में आगे, आप लोगों के done है, चलिए, आगे की बात कर लेते हैं, and the last question of this video Okay, again, same question, कुछ भी अलग नहीं है, अब check out करता हूँ कि ये मेरे करवाने लाइक है भी या नहीं है, सिरफ दो पार्टी पूछा है, वैसे फिर से आपको k दे रखा है, यह कोई question नहीं हुआ, यह तो बच्चों वाली चीज हो गई, देख लिजे, height दे रखा है, model का 80 cm है, त इसे model का दे रखा है, 80 cm, is equal to 1 upon 30 रख देंगे, और actual height पूछा होगा इन्हें, देखिए, तो यहां से actual height जो हो निकाल देंगे, 30 दर जागा, 80 यह 2400, 2400 किसमें ता cm, cm में आ जाएगा, actual height, देखिए, फस्ट वाले पार्ट का भी आंसर हो गया, चलो यार, यह भी करी देता ह में ही, आप लोगों के लिए क्या ही छोड़ो, second part में बोला है, actual volume of the tank of the tower, the building is 27 meter cube, तो जो building actual value, उसके top पे tank रखा गया, पूरे building के volume की बात नहीं कर रहा है, सिरफ tank की volume की बात कर रहे है, अच्छी बात है, उसका कर लेंगे, तो यहां पे लिख देंगे, volume of tank on model, model वाले का क की का क्योब इंटो में, volume of tank on actual building, यही तो होगा ना, इधर model है, उतर आपके पास क्या है, building है, actual वाले है, तो यहां पे कितना दे रहे है, 27, तो इसका जाएगा 27 meter का क्योब, is equal to k क्योब की है, 1 upon 30, तो 1 upon 30, multiply 1 upon 30, अच्छा किसका दे रखा, एक बार वो चेक कर लेंगे, यह वाली चीज़ दे रखे, यह नहीं है, यह वाली नहीं है, यह चीज़ हमें निकालना है, volume of tank की जो नया वाला model पर बनाएंगे ना, उसमें उसका volume क्या होने वाले है, model का, तो हो जाएगा k क्योब, 1 upon 30, multiply 1 upon 30, multiply 1 upon 30, क्योंकि क्योब है, इसलिए, और इंटो में actual volume के जाना 27, यह तो बहुत ज्यादा छोटी चीज़ है, तीन तीया, नौतीया, सत्ताई, सत्ताई से यह कर जाएंगे, निचे 1000 बचेगा, तो 1 upon में 1000, और you can say 0.001, इतना meter cube, yes, meter cube में आपके पास जो volume होगा, वो होगा, किसका model में एक छोटी से टंकी बिठाएंगे, उसका volume इतना र मज़े में आ गए होगे, और अगर ऐसा है तो फटावड वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर जीजेगा, साथ हिगर आप इस चैनल पे एक नई स्टुडेंट है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर जीजेगा, चलिए मिलता है अगरे वीडियो में प्रेक्टिस करते रहेगा, जय हैंगा